नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज के स्टूडियो में हम देखने वाले South African T ten challenge T twenty challenge की जो मैच है N W D versus W E P की तीन ड्रीम इलेवन की टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो मैं आपको सबसे पहले उस मैच को हाईलाइट करके दिखा रहा हूँ, जिसके बारे में अभी हम बात करने वाले हैं, मतलब तीन टीमें देखने वाले। तो ये वो मैच है, इस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो क्रिएटर टीम पर क्लिक करनी है, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाऊंगा। तो चलिए my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहली टीम में हमारे पास कीपिंग में हमारे पास देख सकते हैं आप तीन अच्छे अच्छे ऑप्शन है, जिसमें से एक को ही मैं अभी चूज़ करूंगा, जी काल्पन को। यहाँ पे इसके अलावा मैं अभी किसी और कीपर को नहीं लूँगा। बैटिंग पर चलते हैं तो इस बार मेरे पास तीन ही बल्लेबाज रहने वाले, देख सकते हैं डब्लू मार्शल, ए मागिजिमा, ए मागजिमा को मैंने लिया है और जे बर्ड को यहाँ पे मैंने तीसरे प्लेयर के रूप में, मतलब तीसरे बल्लेबाज के रूप में यहाँ पे शामिल कर लिया है। तो यहाँ पे तीन ही बल्लेबाज मैं लूँगा, ज़्यादा कुछ ऑप्शन है नहीं यहाँ पे। तो अभी फ़िलहाल चलते हैं ऑलराउंडर पे, जहाँ पे मैं चार ऑप्शंस के साथ जा रहा हूँ। ऑफकोर्स वेन पार्नेल को मैं लूँगा, उसके बाद मैं ऑफकोर्स डी प्रिटोरियस, ये भी काफ़ी ज़बरदस्त ऑलराउंडर है दोस्तों, काफ़ी बढ़िया खेलते हैं। मेरे ख्याल से अफ्रीका की टीम में भी अभी आ, शामिल रहते हैं। उसके बाद एस मुत्तुस्वामी को मैंने ले लिया है और डी डी पॉटगेटर को यहाँ पे शामिल कर लिया। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर है और चारों ने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस किया है। तो आप ज़रूर इन चारों को लेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। इनकी वजह से आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हैं, क्योंकि चार ऑलराउंडर मतलब चारों की चारों आपको डबल पॉइंट देंगे बैटिंग और बॉलिंग में। इसके बाद गेंदबाजी पर चलते हैं तो हेनरिक्स, बी हेनरिक्स को मैंने लिया है, टी डावुड को यहाँ पे शामिल कर लिया है और सी सेलेका को यहाँ पे आप यहाँ पे लिया है मैंने। तो इस तरह से पहली टीम हमारी काफ़ी अच्छी और काफ़ी खतरनाक बन चुके हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं, देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो ऑफकोर्स डी प्रिटोरियस को मैं कैप्टन बनाऊंगा, सबसे बढ़िया फॉर्म में लग रहे हैं अभी, तो इनको कैप्टन बनाना ज़रूरी है, तो ज़रूर आप इस तरह से कर सकते हैं। वही अगर वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो यहाँ पे मैंने बी हेनरिक्स को वाइस कैप्टन बनाया, ये भी काफ़ी बढ़िया है और अच्छी खासी बॉलिंग करते हैं और मेरे ख्याल से ये भी अफ्रीका के लिए खेल चुके हैं। तो इन दोनों में काफ़ी अच्छी क्षमता है अच्छे परफॉर्मेंस करने की, यानी एक्सपीरियंस भी काफ़ी ज़्यादा है, तो इसीलिए इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना ज़रूरी है और परफॉर्मेंस भी अच्छा है। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास जी कल्पन काल्पन को मैं यहाँ पे शामिल कर रहा कर रहा हूँ कि विकेट कीपिंग में। इसके अलावा मेरे पास तीन बल्लेबाज है, जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे कि मेरे पास यहाँ पे ए मार्कजिमा को मैंने लिया है, जे बर्ड को लिया है और डब्लू मार्शल को भी मैंने इस टीम में ले लिया है। तो इस तरह से तीन बल्लेबाज है मेरे पास। और इसके बाद मेरे पास सबसे ज़्यादा जो ऑप्शन है वो है ऑलराउंडर्स में, ताकि आपको डबल पॉइंट मिल सके। और चारों चार ऑलराउंडर है और चारों के चारों आपको डबल पॉइंट देंगे बैटिंग और बॉलिंग दोनों में। ऑफकोर्स वेन पार्नेल काफ़ी पुराने प्लेयर है, काफ़ी पुराने चावल मैं कहूँगा, और पुराने चावल काफ़ी अच्छे होते हैं, तो इसीलिए वेन पार्नेल को मैंने ले लिया है। उसके बाद डी प्रिटोरियस भी काफ़ी बढ़िया है, और एस मुत्तुस्वामी और डी पॉटगर को मैं यहाँ पे शामिल कर रहा हूँ। तो इस तरह से चार ऑलराउंडर है मेरे पास, चारों बेस्ट है, तो ज़रूर आप इन चारों के साथ जा सकते हैं। बी हेनरिक्स, सी सेलेका और जे डाउड, इस तरह से तीन गेंदबाज है मेरे पास, तीनों ने अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो ज़रूर आप इन तीनों के साथ जाएंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है, तो आप ज़रूर जाइएगा। तो चलिए दोस्तों, कैप्टन और वाइस कैप्टन फिर से बोल बता दें कि टाइम आ चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्रिटोरियस को कैप्टन बनाया और हेनरिक्स को मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों की दोनों अभी फ़िलहाल सबसे ज़्यादा फॉर्म में लग रहे हैं, जिसकी वजह से इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाना थोड़ा ज़रूरी हो जाता है, तो ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा ये पॉइंट दे सके। प्रिटोरियस तो ऑफकोर्स ऑलराउंडर है तो डबल पॉइंट देंगे, और इसकी वजह से मैंने उनको कैप्टन बनाया। वही वाइस कैप्टन हेनरिक्स भी काफ़ी ज़बरदस्त और काफ़ी एक्सपीरियंस है और काफ़ी विकटें इनको मिलती है, सफल होते हैं, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन भी बनाना ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों, इस टीम को मैं ज़्यादा से ज़्यादा सजेस्ट करूंगा ग्रैंड लीग के लिए, क्योंकि आप इस टीम से ग्रैंड लीग जीत सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप इस टीम से ग्रैंड लीग जीत सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि ये टीम आप स्मॉल लीग के लिए यूज़ नहीं कर सकते। ये टीम आप स्मॉल लीग के लिए भी अच्छी है और ग्रैंड लीग के लिए भी अच्छी है, लेकिन जिसको ज़्यादा अर्निंग करनी है वो इसे ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करे, और जिसे जो स्मॉल लीग जीतकर खुश होना चाहता है तो स्मॉल लीग जीतकर वो इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ करे। तो दोनों के लिए बेस्ट टीम है, आप अपने हिसाब से इस टीम को यूज़ कर सकते हैं। चलिए इस टीम को क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको दिखा देता हूँ एडिट करके। तो दूसरी टीम के कीपिंग के सेक्शन पे हम आ चुके हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे डी विलास, जी हाँ दोस्तों, ये भी अच्छे प्लेयर है और काफ़ी इनको भी काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। हालांकि पता नहीं ये, ये अफ्रीका के टीम में अभी तक शामिल हुए हैं या नहीं, लेकिन प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं दोस्तों, इनको ज़रूर आप ट्राई कर सकते हैं, इनको ले सकते हैं अपने टीम में। आप भी आप अच्छे खासे प्लेयर है दोस्तों। इसके बाद बैटिंग पर चलते तो डब्लू मार्शल को वापस ले लिया है, ए मार्कजिमा को भी ले लिया है, लेकिन यहाँ पे तीसरे जो बल्लेबाज है ये मैंने चेंज कर लिए, टी डी जोराइज जी को इस टीम में मैंने शामिल कर लिया है।
क्योंकि ये भी अच्छे प्लेयर है और आपको अच्छे खासे पॉइंट दिला सकते हैं। तो इसीलिए मैं यहाँ पे ये एक चेंज कर रहा हूँ जो कि काफ़ी अच्छा है। ऐसा नहीं कि पहले जो थे वो अच्छे थे और ये अच्छे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। पहले भी अच्छे थे, ये भी अच्छे हैं। ऑलराउंडर पर चलते तो फिर से आपको चार ऑलराउंडर मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं। चार ऑलराउंडर में मेरे पास ऑफकोर्स डी प्रेटोरियस, वो वेन पार्नेल दोनों तो है ही दोस्तों, लेकिन इसके अलावा भी मेरे पास और दो जो है वो कुछ इस तरह से एस मुत्थुस्वामी को भी मैंने वापस लिया है, लेकिन चौथे जो है यहाँ पे मैंने चेंज कर लिए है, वो है एन पोंगोलो। पोंगालो को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया, पिछली टीम में मैं इनको नहीं ले पाया था, तो इनको यहाँ पे मैं ज़रूर लूँगा। तो इस तरह से चारों ऑलराउंडर अच्छे हैं, आप इन चारों के साथ जा सकते हैं, इन चारों को अपनी टीम में ले सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम अच्छी बन रही है। गेंदबाजी पर चलते हैं तो यहाँ पे हेंड्रिक्स तो है ही मेरे पास, लेकिन मैंने जे डावुड को यहाँ पे छोड़ दिया है, उनकी जगह पे आप मैंने दूसरे गेंदबाज को यहाँ पे लिया है। तो सी सेले का भी मेरे पास है और यहाँ पे डी जेनसन को मैंने यहाँ पे शामिल कर लिया है, ताकि आपको ये ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट दे सके, आपको ग्रैंड लीग जिता सके या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग करा सकते हैं या स्मॉल लीग भी जिता सके। चलिए कंटिन्यू पर क्लिक करके देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं बना है हेनरिक्स को। पिछले टीम में मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया था, लेकिन ये कैप्टन के भी लायक है दोस्तों, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है अभी तक इस इन सीरीज़ में, तीनों मैचेस में इनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। वही वाइस कैप्टन की बात करें तो डब्लू मार्शल को मैं वाइस कैप्टन बना रहा हूँ, ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, आप इनको भी वाइस कैप्टन या कैप्टन दोनों बना सकते हैं। चलिए टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं डी विलास को मैंने लिया है, इसके अलावा और कोई कीपर मैं नहीं लूँगा। इसके बाद मेरे पास तीन बल्लेबाज है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ए माक्जिमा, टी जी, टी डी झोरजा झोराजाई, उसके बाद डब्लू मार्शल। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो तीन और चार ऑलराउंडर है, ये देख सकते हैं आप, वेन पार्नेल, डी प्रिटोरियस। इस बार मैंने इन पोंगोलो को शामिल कर लिया है क्योंकि पिछले टीम में हम इनको शामिल नहीं कर पाए थे, प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं। और चौथे जो है स्मुथु स्वामी को मैंने इस टीम में लिया है। गेंदबाजी की बात करें तो ऑफकोर्स हेनरिक्स है, डी जेनसन को मैंने लिया है, इस बार पिछले टीम में नहीं थे, और सी सेलेका को भी इस टीम में मैं ले रहा हूँ। तो इस तरह से काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है और आपको ये टीम भी ग्रैंड लीग जिता सकती है या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग करा सकती है या फिर स्मॉल लीग भी जिता सकती है। तो ऐसा नहीं है दोस्तों कि ये सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए या फिर किसी और टीम के लिए। इस टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने हेनरिक्स को कैप्टन बनाया और डब्लू मार्शल को वाइस कैप्टन बनाया, दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों। एक गेंदबाजी में काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा है, काफ़ी अच्छी गेंदबाजी कर रहा है, विकेटें निकाल रहा है, और एक बैटिंग में काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस कर रहा है, अच्छे खासे रन बना रहा है और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बनाता है। तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। तो हमारी दूसरी टीम भी बन चुकी है, इस टीम को भी मैं ज़रूर कहूँगा। यहाँ पे भी मैंने कोई ऐसा रिस्की प्लेयर नहीं लिया है जो कि आपको स्मॉल लीग भी आप इस टीम को स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ करने से रोक सके। तो इसीलिए ये टीम आप ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं कि ये सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए या फिर सिर्फ और सिर्फ स्मॉल लीग के लिए, ऐसा कुछ नहीं है। ये टीम भी आपको दोनों लीग के लिए काम आ सकती है और आप जीत भी सकते हैं। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ कि मैंने किस तरह से बनाई है। तो दूसरी टीम की बात करें, तीसरी माफ़ कीजिएगा, तो एन वैन डर को मैंने इस टीम में शामिल किया है। कीपिंग में बाकी किसी और कीपर को मैं नहीं लेने वाला हूँ। आप अगर चाहे तो एक, दो या तीन कीपर भी ले सकते हैं, लेकिन आगे हमारे ऑप्शन कम हो जाते हैं ऑलराउंडर या फिर गेंदबाजी या फिर बैटिंग में। तो इसकी वजह से मैं इतना भी बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं है सबका कि आप इस यहाँ पे एक या दो, दो या तीन कीपर को ले सके। इसके बाद बैटिंग पर चलते हैं तो बैटिंग में मैं ऑफकोर्स दे सकते हैं यम यासिन को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाए थे और प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं। हाँ, परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन ज़रूर है लेकिन प्लेयर काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, तो इनको एक टीम में आप कम से कम ले सकते हैं। डब्लू मार्शल को लिया है और ए मैक्सिमा को भी फिर से यहाँ पे शामिल कर लिया। तो इस तरह से तीन ही बल्लेबाज मैं यहाँ पे फिर लेने वाला हूँ। तो ऑलराउंडर में भी मैं अभी आज अभी तीसरी टीम में तीन ही ऑलराउंडर के साथ जा रहा हूँ। जैसे कि आपको बता दूँ, वेन पार्नेल और डी प्रिटोरियस तो है ही, और एस मुत्थुस्वामी को भी मैंने यहाँ पे ले लिया। तो इस तरह से तीन ही ऑलराउंडर को मैं यहाँ पे चूज़ कर रहा हूँ, जिसकी वजह से मेरे पास एक ऑप्शन बढ़ जाता है गेंदबाजी में। मुझे चाहिए एक एक्स्ट्रा गेंदबाज चाहिए था, इसीलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ। जैसे कि बी हेनरिक्स को मैंने यहाँ पे रहने दिया है, उसके बाद सी सेलेका को भी ले लिया है, जे डिस्को को पिछले दोनों टीमों में नहीं ले पाए थे, इनको ले लिया है, और डी जेसन को भी मैंने यहाँ पे ले लिया। तो कुल मिला के चार गेंदबाज मैंने लिए और चारों के चारों बेस्ट ऑप्शन है। अगर आप चाहे डी जेसन या फिर किसी और के जगह पे यहाँ पे जे डावुड को ले सकते हैं, जो काफ़ी अच्छे हैं। तो चार गेंदबाज जो कि है अच्छे के मैंने ले लिए, इसी तरह से चार रखूँगा, मैं चेंजेस नहीं करूँगा क्योंकि मुझे लगता है ये चार ज़्यादा बेटर है, तो इसीलिए मैंने इस तरह से किया है। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं बनाया है डब्लू मार्शल को, जिनको हमने पिछले टीम में वाइस कैप्टन बनाया था, वो कैप्टन बनाया सी सेलेका को। ये भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में मेरे पास एक ही ऑप्शन है, इसके अलावा मैंने कोई और ऑप्शन चूज़ ही नहीं किया है। जैसे कि आपको बता बो, बोल दूं कि एन वैन डर को ही लिया है। उसके बाद मेरे पास तीन बल्लेबाज है, जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे तीन बल्लेबाजों में मेरे पास है एम यासिन को अभी तक एक भी टीम में नहीं लिया था, ए मैक्सिमा को यहाँ पे लिया है और डब्लू मार्शल को यहाँ पे मैंने शामिल कर लिया। तो कुल मिला के तीनों बल्लेबाज काफ़ी बढ़िया है, तीनों आपको अच्छे खासे पॉइंट दिला सकते हैं, इसके लिए मैंने इनको यहाँ पे शामिल कर लिया है।
अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो मेरे पास तीन ऑलराउंडर है, when Parnell, D Pretorius और एस मुत्तुस्वामी। तो तीनों के तीनों बेस्ट है, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं, इन तीनों को अपनी टीम में ले सकते हैं। लेकिन जैसे कि मैंने एक ऑलराउंडर का ऑप्शन यहाँ पे कम कर दिया है, जिसकी वजह से मैं यहाँ पे चार गेंदबाज ले रहा हूँ, ले पा रहा हूँ। चारों के चारों बेस्ट गेंदबाज मैंने यहाँ पे चूज़ कर लिए, जैसे कि आप देख ही पा रहे हैं, बी हेनरिक्स, जे डिस्को को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाए थे, डी जेनसन और सी सेलेका। इस तरह से चार ऑप्शन मेरे पास हो चुके हैं गेंदबाजी में, जो कि काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं। इनको अगर विकेटें अच्छी मिल जाए तो हमें ये सबसे ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं, क्योंकि एक विकेट के लिए 25 पॉइंट रहते हैं और ये अगर तीनों दो दो विकेट भी निकाले, चारों दो दो विकेट्स भी निकाल लेते हैं तो आपको कुल मिला के 200 पॉइंट इनकी वजह से मिल सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे मैंने ऐसा किया है। चलिए दोस्तों, इस टीम को भी ज़रूर कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, दोनों के लिए ये भी टीम बेस्ट है, क्योंकि मैं यहाँ पे एक भी रिस्की प्लेयर नहीं ले रहा हूँ। तो आपको ये ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करनी है तो ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करनी है तो स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। ऐसा कोई रिस्ट्रिक्शन है ही नहीं जो कि आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग या सिर्फ और सिर्फ स्मॉल लीग के लिए यूज़ करना है। काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर फिर से बात करें तो यहाँ पे मैं ज़रूर आपको हाईलाइट करके दिखाऊंगा कि मैंने कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बनाया था। सबसे पहले बात करते कैप्टन की, तो मैंने डी मा-, डब्लू मार्शल को कैप्टन बनाया और सी सेलेका को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों को अभी तक डब्लू मार्शल को ऑफकोर्स मैंने वाइस कैप्टन ज़रूर बना था, लेकिन कैप्टन नहीं बना पाया था और काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, तो कैप्टन इनको बनाना एक टीम में ज़रूरी है। और सी सेलेका को भी अभी तक कुछ भी नहीं बना पाया था, तो इनको भी वाइस कैप्टन बनाना या फिर कैप्टन भी बनाना ज़रूरी है। आप उल्टा भी कर सकते हैं, सी सेलेका को कैप्टन और डब्लू मार्शल को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं। दोनों ऑप्शन अच्छे हैं दोस्तों। या फिर अगर आप और भी मल्टीपल टीम लगाते हैं तो वहाँ पे इन्हें उल्टा क-, मतलब इन यहाँ पे डी सी सेलेका को कैप्टन ज़रूर बनाएगा। वाइस कैप्टन आप अपने हिसाब से चूज़ कीजिएगा, लेकिन सी सेलेका को कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि आपको अगर लगता है इन तीनों टीमों में कुछ चेंजेस करने चाहिए या कैप्टन और वाइस कैप्टन चेंज करने चाहिए तो आप ज़रूर कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि आ, मैंने कुछ गलत किया है यहाँ पे, तो वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो I hope आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। और चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी करना ना भूले, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियोस आप सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले।
साथ ही साथ मैंने टेलीग्राम की अपनी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है दोस्तों, वहाँ पे जाके तू आ, आप मुझे आ, मेरे टेलीग्राम के चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए, ताकि यहाँ पे तीनों टीमों में कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो उसके ज़रिए मैं आपको बता सकूँ इसको किनको ड्रॉप कर दिया गया है और उनकी जगह पे आप किसे ले सकते हैं, वो भी मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। तो इसीलिए टेलीग्राम के लिंक को ज्वाइन करना थोड़ा ज़रूरी है। तो फिर से कहूँगा दोस्तों, I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस भी ज़रूर कर लीजिए। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद और गुड बाय।